Everyone, welcome to Eklavya Study Point. तो आज हम class 12 का tourism, जिसका unit 2 operations of travel agency के बारे में डिस्कस करेंगे। इस यूनिट में बेसिकली आप समझेंगे कि ट्रैवल AGENT कौन होते हैं और जो ट्रैवल एजेंट्स होते हैं वो कौन से टास्क से डील करते हैं और 21st century में जो ट्रैवल एजेंसीज़ हैं उनमें क्या चेंजेस आए हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो class 12th ESP new group search करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है AGENT. AGENT कौन होता है? कोई भी पर्सन जो किसी प्रिंसिपल कंपनी के लिए एम्प्लॉयड हो या फिर एक्ट कर रहा हो तो वो पर्सन जो होता है वो AGENT होता है, ठीक है। और कई बार ऐसा भी हो सकता है कि जो कंपनी है किसी और पर्सन को अपॉइंट कर ले एक्ट करने के लिए इन अ बिजनेस, बिजनेस में एक्ट करने के लिए अपॉइंट कर ले, तो वो जो पर्सन होगा वो पर्सन भी AGENT बन जाता है। That person also become the agent, ठीक है। और जो अपॉइंटमेंट होगा वो फुल टाइम भी हो सकता है और पार्ट टाइम भी हो सकता है, ठीक है। और जो TRAVEL AGENCY होती हैं उसमें कोई भी इंडिविजुअल डायरेक्टर या एम्प्लॉयड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड जो पर्सन होते हैं, अगर वो acting for the travel agency, अगर वो TRAVEL AGENCY के लिए काम कर रहे हैं, एक्ट कर रहे हैं, तो वो भी ट्रैवल AGENT होते हैं। That person also is an agent of that company, ठीक है। तो I hope कि आपको AGENT क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं OPERATIONS OF TRAVEL AGENCY। जो ट्रैवल एजेंसीज होती हैं उनके क्या-क्या OPERATIONS वगैरह होते हैं। फर्स्ट उनका यही काम होता है कि उनको AGENT की तरह एक्ट करना होता है, ठीक है। और उनको क्या होता है कि जो हमारे प्रोडक्ट्स होते हैं और जो सर्विसेज होते हैं वो सप्लायर के बिहाफ पे सेल करना होता है सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को, ओके। और जो फिर क्या होता है कि जो हमारे हॉलीडे पैकेज होते हैं और जो टिकट्स होती हैं, हॉलीडे पैकेज और जो टिकट्स होती हैं उनको जब तक परचेज़ नहीं कराया जाता सप्लायर से, जब तक कि कस्टमर रिक्वेस्ट ना कर दे कि आप हमारे लिए वो सर्विस को परचेज़ करवा दीजिए या उस हॉलीडे पैकेज को बुक करवा दीजिए, तब तक उस सब सर्विस को, अ, परचेज़ नहीं किया जाता है, ठीक है। फिर हम आ जाते हैं कमीशन पे। इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। एक होता है हमारा एडवर्टाइज प्राइस जो हमें कस्टमर पे करता है, ठीक है, और एक होता है डिस्काउंटेड प्राइस जो एजेंट्स को मिलता है। तो जो प्राइस AGENT को मिलता है और जो प्राइस हमें कस्टमर पे करता है, तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है वही होता है कमीशन। तो I hope कि आपको कमीशन क्लियर हुआ होगा।
तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं ऐसे टास्क जिनसे ट्रैवल एजेंट्स जो हैं डील करते हैं। तो उनमें हमारा फर्स्ट होता है कि जितने भी तरह के जो फेयर्स और जो चार्जेस होती हैं उसको कैलकुलेट करना, ठीक है, और आइटनरी प्लान करना। कई बच्चों को डाउट होता है कि आइटनरी क्या होता है। आइटनरी होता है किसी भी जर्नी का प्लान, उसमें डे, डे बाय डे आप कौन सी साइट सीइंग करेंगे, कहाँ घूमेंगे, किस टाइम कहाँ जाएंगे और आपका रूट कौन सा होगा, ये सारी डिटेल्स आपके आइटनरी में मेंशन होती हैं, ठीक है। और जो हमारे क्लाइंट्स होते हैं उनसे वर्बली और रिटर्न में कम्युनिकेट करना भी किसका टास्क होता है, एजेंट्स का, ठीक है। और रिजर्वेशन जो होती है उसको भी बनाना, अ, ट्रैवल एजेंट्स बनाते हैं, ठीक है। और जितने भी कस्टमर के जो कंप्लेंट्स होते हैं जो आते हैं उसमें इंटरमीडिएटरीज मतलब बिचौलियों की तरह काम करते हैं हमारे ट्रैवल एजेंट्स। ओके, तो I hope कि आपको यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं कि जो हमारे कस्टमर्स होते हैं या जो हमारे क्लाइंट्स होते हैं उनको हाई लेवल की कस्टमर सर्विसेज देने के लिए जो हमारा स्टाफ होता है उसको किन बातों की ध्यान रखनी चाहिए, उनको क्या करना चाहिए। ओके, तो इसमें हमारा फर्स्ट होता है कि जो हमारे कस्टमर्स होते हैं उनके साथ बहुत ही ज़्यादा वार्मली और typically with a smile, smile के साथ और वार्मली डील करना चाहिए कस्टमर्स को, सारे सभी स्टाफ्स को इन बात का ध्यान रखना चाहिए। और क्योंकि जो हमारे कस्टमर्स होते हैं या जो क्लाइंट्स होते हैं वो फर्स्ट इंप्रेशन से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, इसीलिए जो हमारे स्टाफ मेंबर्स होते हैं उनको अपने ड्रेसिंग सेंस का हाई स्टैंडर्ड रखना चाहिए और पर्सनल ग्रूमिंग करनी चाहिए, ठीक है। और जो ऑल स्टाफ्स होते हैं उनको बहुत ही ज़्यादा पोलाइटली बात करना चाहिए सभी क्लाइंट से, और वो इतने एबल होने चाहिए कि वो अपने आप को सामने वाले के सामने क्लियरली एक्सप्रेस कर सकें, ठीक है। और उनको आई कांटेक्ट बनाना भी बहुत ज़रूरी होता है क्लाइंट्स के सामने, ठीक है। और जितने भी टेलीफोन होते हैं उनको बहुत ही प्रॉम्प्टली और कॉर्टियसली मीन्स विनम्रता से और टाइम टू टाइम निरंतर आंसर दे देना चाहिए जितने भी टेलीफोन्स होते हैं हमारे। ओके, तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं जो कि आज का हमारा लास्ट टॉपिक है कि जो हमारी ट्रैवल एजेंसीज़ है वो 21st century में कैसी है, उसमें क्या चेंजेस आए। पहले क्या था कि ज़्यादातर ट्रैवल एजेंसीज़ ऑफलाइन वर्क कर रही थी, फिर 21st century में क्या हुआ, उन्होंने अपने आप को इन, इंटरनेट में भी, अ, उन्होंने अपने आप को इंटरनेट में भी प्रेजेंस करवाया। ओके, और फिर क्या हुआ, उन्होंने अपने वेबसाइट्स वगैरह बनाई हैं और उसमें वेबसाइट बनाई और उसमें सारी डिटेल्स इंफॉर्मेशंस मेंशन कर दी, ठीक है। और उन्होंने अपने वेबसाइट्स को इतना केपेबल बनाया कि अब जो कस्टमर्स था वो ऑनलाइन भी बुकिंग कर सकता था।
ओके, और फिर जो हमारी TRAVEL AGENCIES थी उन्होंने सी आर एस और जी डी एस का इस्तेमाल करना भी स्टार्ट कर दिया। सी आर एस होता है कंप्यूटर रिजर्वेशन सिस्टम और जी डी एस होता है ग्लोबल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। आगे के आने वाले यूनिट्स में हम इनको डिटेल में समझेंगे। ओके, और फिर क्या हुआ, जो कुछ ऑनलाइन ट्रैवल वेबसाइट्स थी, कुछ ऑनलाइन ट्रैवल वेबसाइट थी जिन्होंने विजिटर्स को ये अलाउ कर दिया कि वो होटल के रेट को और जो फ़्लाइट के रेट्स होते हैं उनको मल्टीपल कंपनी के साथ फ्री में कंपेयर कर सकते हैं। अगर उनको कोई ऐसा कंपैरिजन चाहिए प्राइस के, प्राइस को लेकर या किसी भी चीज़ को, सर्विसेज को लेकर, तो वो फ्री में कंपेयर कर सकते हैं बहुत सारी मल्टीपल कंपनीज़ के साथ होटल और फ्लाइट रेट्स को लेकर। ओके, आई होप कि आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है, क्वेश्चन है, तो do write in the comment section and don't forget to like, share and subscribe. Thank you everyone.